इस ताज़ी ताज़ी फूल गोभी को देखकर आपके मन में सबसे पहले क्या आया? मैंने तो इस फूल गोभी को तोड़कर टुकड़े में कर लिया है। अब मैं ले लूँगी यहाँ ग्रेटर। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं इस फूल गोभी से क्या बनाऊँगी। जी हाँ, मैं बना रही हूँ फूल गोभी से गोभी के पराठे। क्योंकि जब ताज़ी ताज़ी फूल गोभी हो ना, और वो भी सर्दियों का सीज़न में, तो सबसे पहले पराठे खाने का ही मन होता है। मैंने तो और भी पराठों की रेसिपी अपने चैनल पर डाल रखी है, आप जाके चेक कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ गोभी को ग्रेट कर ले रही हूँ। और अभी के सीज़न में जो फूल गोभी मिलते हैं, उनमें जो मिठास होती है ना, उससे पराठे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। यहाँ मैंने फूल गोभी को ग्रेट कर लिया। सारी फूल गोभी हमारी कद्दूकस हो चुकी है। अब हम आटा लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने अपने हिसाब से आटा ले लिया है, आप अपनी मेजरमेंट के हिसाब से ले लीजिएगा। अब इसमें मैं एक चम्मच नमक ऐड करूँगी। और आधी चम्मच अजवाइन को क्रश करके डालूँगी। अजवाइन से पराठे का टेस्ट तो बढ़ता ही है, ये हमारी पाचन शक्ति को भी ठीक रखता है। इसलिए किसी भी चीज़ के पराठे बनाएं उसमें अजवाइन ज़रूर डालें। अब मैं यहाँ थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डोर लगा लूँगी। हमें पराठे के लिए एकदम सॉफ्ट डोर लगाना है। तो मैंने यहाँ आटा को अच्छे से गूंद लिया है। अब इसे थोड़ा मैं मसल मसल के एकदम सॉफ्ट कर लूँगी। अब मैं इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी और तब तक हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाकर गोभी को भून लेते हैं। अब इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच तेल, आधी चम्मच जीरा, थोड़ा सा जीरा को हम चटकने देंगे और फिर इसमें डालेंगे कटे हुए हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। अब इसमें हम गोभी डाल के भून लेंगे।
मैंने गैस का फ्लेम अभी हाई करके रखा है। हम हाई फ्लेम पे ही गोभी को भूनेंगे। अब इसमें मैं एक चम्मच नमक डालूँगी। नमक आप हिसाब से डालिएगा क्योंकि हमने आटा लगाते समय आटा में भी नमक डाला था। और एक चम्मच हल्दी का पाउडर। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं आधी चम्मच जीरा पाउडर और आधे चम्मच गरम मसाला का पाउडर डाल रही हूँ। मैं तीखा बहुत कम बना रही हूँ क्योंकि मैं अपने बेटे को लंच में देने के लिए बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से मसाला ऐड कीजिएगा। मैं यहाँ थोड़ा सा हींग ऐड कर रही हूँ, हींग जिससे इसके टेस्ट बढ़ जाए। मैं इसमें मिर्ची पाउडर वगैरह नहीं ऐड कर रही हूँ। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो यहाँ एक चम्मच मिर्ची का पाउडर ऐड कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इसमें हम धनिया के पत्ते डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा स्टफिंग का मसाला तैयार हो चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे और हम अपना आटा देख लेंगे। हम आटे से एक लोई ले लेंगे और इसे कटोरी के शेप में गोल करते जाएंगे और इसमें स्टफिंग को हम दबा दबा के भर देंगे। और इसे गोल गोल घुमा के ऐसे बंद कर लेंगे।
अब इसे हम सूखे आटे में लपेट कर बेल लेंगे। हमने स्टफिंग को एकदम अच्छे से भूना है, एकदम ड्राई कर दिया है। तो अगर बेलते समय हमारे पराठे फट भी जाते हैं तो हमारी स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी। आप देख सकते हैं मेरी स्टफिंग बिल्कुल बाहर नहीं निकल रही है। मैंने तवा गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। अब इसे घी से मैं ग्रीस कर लूँगी। आप जो भी ऑयल खाते हैं वो ऑयल यहाँ यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से हम उलट पलट कर सेंक लेंगे। मैं दोनों साइड इसे अच्छे से घी लगा दूँगी। अब हमारे पराठे तैयार हो चुके हैं, मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब इसी तरह हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। अब मैं इसे पलट लूँगी और इसे अच्छे से घी लगा देंगे हम। एक साइड से जब ब्राउन स्पॉट आ जाए तो हम पराठे को फिर से पलट के घी लगा देंगे। ये पराठे भी हमारे अच्छी तरह से सिक गए। आप गोभी के पराठे दही, अचार या फिर किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये पराठे की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इस सर्दी में आप भी गोभी के पराठे बनाकर ज़रूर खाइए।